वेलकम फ्रेंड्स आप सभी का बहुत-बहुत सौगत है कामधंद यूटूब चैनल में दोस्तों आज की उड़े में हम बात करने वाले हैं आप इस तरह की मशीन को खरीद करके एक ही मशीन से आप 10-15 तरह के अलेले प्रकार के प्रोड़क को पैक करके सेल कर सकते हैं इस मशीन का इस्तिमाल करके दोस्तों पॉपकॉन को बना करके आप मल्टीपल फ्लेवर इसमें एड़ करके इसको पैक करके सेल कर सकते हैं और इसके साथ साथ दोस्तों सभी प्रकार के तरल प्रोड़क जो होते हैं जैसे कि दोस्तों दूद, धही, लस्सी, छाज, पानी इस सेल कर सकते हैं आप सभी फूट के जूस निकाल करके जूस बना करके दोस्तों इस तरह से पैक कर सकते हैं दोस्तों बहुती छोटी मशीन है दोस्तों इस मशीन से सभी प्रकार के प्रोड़क को बड़ी आसानी से पैक कर किया जा सकता है इसके बाद दोस्तों सभी प्रकार जैसे की घी होता है घी को पैक कर सकते हैं आप इस तरह से दोस्तों हानी याने शेहत को पैक कर सकते हैं इसी प्रकार दोस्तों आप अलग लग प्रकार के जूस बना करके भी इसको पैक कर सकते हैं आप फ्लेवर मिल्क को पैक कर सकते हैं सभी प्रकार के फ्लेवर मिल्क आप ब कि नाम से इस्टिगर के लगाने होते हैं इस तरह के इस्टिगर आपको कॉंटक करके मसीन और सभी पैकिंग का मट्रियल आप खरीच सकते हैं इस तरह से दोस्तों प्रिंटेट सील भी आप अपने कंपनी के नाम से प्रिंट करा के ले सकते हैं जो भी प्रोड़क आप पैक करना चाहते हैं उसकी इमेज इस तरह से होगी इसके उपर और आपके कंप करा हूंगा हमारी सबसे हो टमके मशीन मैनूल होट फॉइल इसलिं इसलिंग मशीन यह मशीन सबसे बेशिक है इसका वेट करीबन 4 kilo के असपास है और आप यह मशीन कहीं भी आपके घर, आपके ओफिस, आपके फेक्टरी पे कहीं पे भी ये मशीन रख के ऑपरेट कर सकते हो ये मशीन जो है वो सिंगल फेस, 230 वोल्ट में चलता है और ज्यादा इलेक्रिक सेटी नहीं खाती है ये मशीन अभी आपको दिखाऊँगा कि ये मशीन में किस पेरिके से आप सील कर सकते हो अब आप देखेंगे कि अभी ये जो एक ग्लास है ये ग्लास में हमने पॉपक्वन भरा है आप क्रीम, छास, कोकम शर्बत, पानी, किसी भी चीज़ को आप सील कर सकते है ये जो पॉपक्वन की ग्लास आप देख रहे हो, इसको आपको सबसे पहले इसके अंदर डालना है ये इसको हम फिक्षर बोलते है, इसके अंदर अपने ग्लास डाली यह Aluminium Foil है Aluminium Foil को आपको इस Glass के ओपर रखना है और हमने यह देखे आपके Cut दिया है यह Cut यहाँ पे जो यह Potion है यह आपको यह Cut के यहाँ पर रखना है इस तरीके से और आपको इसको Move करना है अंदर के Side में जो आपके Heater है Machine को अब हम चालू करेंगे यह देखे यह है Temperature Controller अब यह Type की Glasses के लिए आपको करीबन 50 to 60 पर रखना है अभी हम 60 पर रखेंगे 60 पर रखने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे दो लाइट एक Red और एक Green यह दोनों लाइट चालू हो जाएगी जब आप 60 पर इसको रखेंगे कुछी सेकेंज के बाद में करीबन एक या दो मिनिट के आसपास में Green लाइट जो आप देख रहे हैं यह बंद हो जाएगी मतलब अपना Heater गरम हो चुका है अब आप देखेंगे कि हमारी लाइट बंद हो चुकी है यह Green वाली तो अब हम Sealing करना चालू करेंगे हम इस Glass को Seal करते हैं अगर आपको यह Foil और आपको यह requirement हो तो आप हमें बता सकते हैं हम यह Foil भी Supply करते हैं और कर साथ में Glass भी अब यह Foil को हमने यहापे रख दिये अब इसको हम थोड़ा आगे लेंगे Heater के यहाँ पर और इसको Press करेंगे करीबन 2-3 सेकेंड में Seal हो जाता है अब फक्षर को बाहर निकालिए यह देखिए Seal हो गया कि क हम दो कर दोसा जाता है कर दोचिकोंते है अभी पहलब विह में पर कि यह दो अप सेकांस क्या दोच सेकाा चंचिकोंते सबी प्र प्रवाच拧ब तो अब आप देखिए किस तरीके से हमने कुछी सेकेंड्स में आपको डेली सील करनी है तो यह मशीन सबसे बेस्ट आप्शन है, सबसे कॉमबेक्ट है, सबसी एगजी है उमीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा, वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक करें, वीडियो को सेर करें, अपने दोस्तों के साथ में वाट्सवाबर, फेस्बूक के जरीए, मिलते हैं दोस्तों इसी तरह के नए बिजनस आइडिया के साथ में अपना खयाल रखिये, ठैंक्यू, जैहिंद!